नमस्कार, आप देख रहे हैं NewZ World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका GoodMorningIndia में। भारत में कोरोना वायरस की दूसरी लहर का कहर जारी है। देश में कोरोना महामारी फैलने के बाद से ही सक्रिय आंकड़ों में तेजी देखी जा रही है। संक्रमण के मामले एक बार फिर से तेजी से बढ़ने लगे हैं। क्या आम और क्या खास, कोरोना की चपेट में आने से कोई नहीं बच रहा। खिलाड़ी भी इस महामारी से नहीं बच पा रहे हैं। बड़े भाई यूसुफ पठान के बाद अब टीम इंडिया के तेज गेंदबाज रहे इरफान पठान भी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। इरफान पठान सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहते हैं और उन्होंने खुद इस बात की जानकारी सोशल मीडिया के जरिए दी है। इरफान चौथे भारतीय क्रिकेटर हैं जो कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। इरफान पठान ने अपने Twitter पर लिखा कि बिना किसी लक्षण के मैं कोविड टेस्ट में पॉजिटिव पाया गया हूं। मैंने खुद को आइसोलेट करते हुए घर में ही क्वारंटीन कर लिया है। पिछले कुछ समय में जो लोग मेरे संपर्क में आए हैं उनसे आग्रह करता हूं कि वो अपना कोरोना टेस्ट जरूर कराएं। सभी मास्क पहनें और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें। सभी के अच्छे स्वास्थ्य की कामना करता हूं। इससे पहले भारतीय बल्लेबाज एस बद्रीनाथ ने रविवार को कहा था कि वो कोविड नाइन्टीन जांच में पॉजिटिव आए हैं और इस समय होम क्वारंटीन में हैं। वो road safety world series tournament में संक्रमित होने वाले तीसरे पूर्व भारतीय क्रिकेटर बन गए थे। उनसे पहले शनिवार को सचिन तेंदुलकर भी कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे। देश में पेट्रोल डीजल की कीमतों में आज चार दिन बाद कमी देखी गई है। मंगलवार को दिल्ली में पेट्रोल प्रति लीटर 22 पैसे कम होकर नब्बे दशमलव पाँच छह रुपये आ गया है। डीजल भी प्रति लीटर 23 पैसे कम होकर अस्सी दशमलव आठ सात रुपये प्रति लीटर आ गया है। कच्चे तेल के बाजार में भी थोड़ी नरमी देखने को मिली है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में ब्रेंट क्रूड चौंसठ दशमलव सात नौ डॉलर प्रति बैरल के आसपास चल रहा है। पिछले पंद्रह दिनों में कच्चे तेल का भाव पंद्रह फीसदी से ज्यादा टूटा है। इसके पहले तेल कंपनियों ने पिछले हफ्ते गुरुवार को लगातार दूसरे दिन पेट्रोल और डीजल कीमतों में कटौती की थी। बुधवार को करीब चौबीस दिन के बाद तेल कंपनियों ने रेट में कटौती की थी। इन दो दिनों में दिल्ली में पेट्रोल उनतालीस पैसे और डीजल सैंतीस पैसे सस्ता हुआ है। इसके बावजूद लगभग पूरे देश में डीजल पेट्रोल की कीमतें रिकॉर्ड ऊंचाई पर चल रही हैं। इसकी वजह से पेट्रोलियम पदार्थों को जीएसटी में शामिल करने की मांग फिर से उठने लगी है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने संसद में कहा है कि वो इस बात के लिए तैयार हैं कि जीएसटी काउंसिल में इस पर चर्चा हो। पेट्रोल और डीजल की आज जो रिकॉर्ड कीमतें चल रही हैं उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इन पर टैक्स बहुत ज्यादा है। सरकार को मौजूदा वित्त वर्ष में पेट्रोल और डीजल पर एक्साइज ड्यूटी से तीन दशमलव चार नौ लाख करोड़ रुपए हासिल होंगे। ये वित्त वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस के बजट अनुमान दो दशमलव चार नौ लाख करोड़ रुपए से उनतालीस दशमलव तीन फीसदी या करीब संतानवे हजार छह सौ करोड़ रुपए ज्यादा है। यानी पेट्रोल और डीजल पर टैक्स से सरकार को कोरोना काल के बावजूद इस साल जबरदस्त कमाई होने वाली है।
पश्चिम Bengal और असम में दूसरे दौरे के लिए चुनाव प्रचार आज थम जाएगा। Bengal की 30 और असम की उनतालीस विधानसभा सीटों के लिए 1 अप्रैल को वोट डाले जाएंगे। Bengal में प्रचार के आखिरी दिन नंदीग्राम में मुख्यमंत्री mamata Banerjee, गृहमंत्री अमित शाह, बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष दिलीप घोष सहित तमाम कई नेताओं द्वारा प्रचार करेंगे। वहीं असम में बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा और कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी दम दिखाएंगे। चुनाव के दूसरे चरण के प्रचार के अंतिम दिन आज नंदीग्राम में शुभेंदु के पक्ष में अमित शाह का मेगा रोड शो होगा। दूसरे चरण के चुनाव प्रचार के अंतिम दिन आज अमित शाह तीन रोड शो और एक जनसभा को संबोधित करेंगे। शाह दोपहर बारह बजे नंदीग्राम में, दोपहर एक बजकर पैंतीस मिनट पर डेबरा में और दोपहर तीन बजकर पांच मिनट पर पंसकुरा पश्चिम में रोड शो करेंगे और शाम चार बजे डायमंड हार्बर में जनसभा को संबोधित करेंगे। वहीं तृणमूल कांग्रेस सुप्रीमो और सीएम mamata Banerjee आज सुबह ग्यारह बजे नंदीग्राम में भांगाबेरा से सोनाचूड़ा बाजार तक रोड शो करेंगी। इसके बाद दोपहर एक बजे से सोनाचूड़ा बाजार में ही एक रैली को संबोधित करेंगी। वहीं दोपहर दो बजे भेकुटिया बांसुली चौक लॉट गेट में एक रैली को संबोधित करेंगी। ममता दोपहर तीन बजे भेकुटिया के ही टेंगुआ मोड़ क्रॉसिंग पर तीसरी रैली को संबोधित करेंगी। वहीं मिथुन चक्रवर्ती आज नंदीग्राम समेत चार जगहों पर रोड शो करने वाले हैं। यानी ये कहा जा सकता है कि आज दिग्गज जो है अपना दमखम दिखाते हुए नजर आएंगे। GoodMorningIndia की खबरों में इतना ही। आप देखते रहिए NEWZ World India.